दोस्तों अगर आपने भी वीडियो अपलोड कर दी है और वीडियो आपकी pending में चली गई है तो आपको क्या काम करना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप यहां पर देख सकते हो, सबसे पहले मैं आपको यहां पर कंटेंट में जाके बता देता हूं कि किस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है और इसे कैसे सोल्व करनी है। जैसे यहां पर मैंने दो वीडियो अपलोड लगा रखी है और अपलोड भी लगभग पूरी हो गई है और बीच में pending आ गई है। 99% होने के बाद pending आई है या क्या हुआ है वो अपन को नहीं पता है, लेकिन इसे दोस्तों कैसे सोल्व करेंगे, यानी कि जो वीडियो अपलोड अपन ने करी है वो pending से कैसे हटाएंगे, यानी कि उसे पब्लिक कैसे करेंगे, वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पर विजिबिलिटी pending हो गई है, तो इसे कैसे सोल्व करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एडिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर टिक कर लेना है और इस पर टिक करने के बाद यहाँ पर pending के ऑप्शन पर आपको टिक करना है विजिबिलिटी पर, और यहाँ पर पब्लिक का ऑप्शन है तो इस पर आपको यहाँ पर सेव कर लेना है। इससे आपकी वीडियो पब्लिक हो जाएगी। अगर आपकी यहाँ पर वीडियो पब्लिक नहीं होती है ये सब करने से, तो मैं आपको यहाँ पर दूसरी ट्रिक बताने वाला हूँ, तो आप ध्यान से सुनिएगा, वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अब आपको अगला काम क्या करना है, तो आपको दोस्तों आपका जो ब्राउज़र है फ़ोन का, उस ब्राउज़र को आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। जैसे मैंने यहाँ पर अपना ब्राउज़र ओपन कर लिया और जैसे ही मैं यहाँ पर अपना ब्राउज़र ओपन करता हूँ तो ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है, YouTube studio लिख देना है और सर्च कर लेना है। जैसे आप सर्च करते हो तो यहाँ पर सेकंड लिंक दिखाई दे रहा होगा साइनिंग इन का, तो यहाँ पर आपको साइन इन पर टिक कर लेना है और साइन इन पर टिक करते हो तो आपका यहाँ पर YouTube studio open हो जाएगा। यहाँ पर बीच में पासवर्ड वगैरह भी मैंने खूब सारे लगा रखे हैं, तो पासवर्ड पहले ओपन करने पड़ते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपका आराम से ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर आपका yt studio open हो रहा है, आपका चैनल ओपन हो गया। अब आपको अगला काम क्या करना है कि यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा कंटेंट का डैशबोर्ड के नीचे, तो इस पर आपको टिक कर लेना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपके सामने काफ़ी सारी वीडियो आ गई है और यहाँ पर देख सकते हो दो वीडियो मैंने अपलोड में लगा रखी है और दोनों pending में आ रही है। मैंने इनको कितनी बार डिलीट कर दी और फिर से वापस अपलोड करी तो भी यही प्रॉब्लम आ रही है और ये बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। तो इसे कैसे सोल्व करना है, फर्स्ट ट्रिक मैंने आपको बता दी है कि आप इस वीडियो को पब्लिक कर दीजिए yt studio से और वहाँ पर आपकी वीडियो पब्लिक हो जाती है तो अच्छी बात है, नहीं होती है तो आपको ये ट्रिक अपनानी है। सबसे पहले आप यहाँ पर pending ऑप्शन पर आओगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, पब्लिक का, प्राइवेट का, शेड्यूल का, तो आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। और अब अगला काम क्या करना है वो मैं आपको यहाँ पर सीधा बता देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर क्रिएट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो इस क्रिएट के ऑप्शन पर आपको टिक करना है और अभी मैं यहाँ पर क्रिएट के ऑप्शन पर ये मैंने टिक कर दिया। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा अपलोड वीडियो का, तो आपकी वीडियो अभी pending में पड़ी है। और दोस्तों ऐसा नहीं है कि वीडियो नई अपलोड होगी, इसी वीडियो को जहाँ पर आपकी ये वीडियो रुकी है वहीं से ये वीडियो फिर से स्टार्ट हो जाएगी। तो आपको ये नहीं सोचना है कि मैंने वीडियो पहले से अपलोड कर रखी है, मैं अब नई वीडियो अपलोड हो जाएगी तो मेरे दो दो चैनल, एक चैनल पर दो दो वीडियो आ जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आपको यहाँ पर जो वीडियो जहाँ पर रुकी है वहीं से फिर से स्टार्ट होगी। मान लीजिए 99% पर रुकी है तो 99 के बाद से आपकी यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। तो अब आपको यहाँ पर अपलोड वीडियो पर टिक करना है और जैसे ही आप अपलोड वीडियो पर टिक करोगे, यहाँ पर सेलेक्ट फाइल पर आप एक बार टिक करोगे तो आपके यहाँ पर नीचे फाइल्स का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपकी फाइल जहाँ पड़ी है वहाँ पर फिर से आप आपकी फाइल ले लीजिए और अपलोड कर दीजिए। तो मैं फटाफट से यहाँ पर इसे अपलोड करता हूँ। तो यहाँ पर वीडियोज़ के ऑप्शन में मैं आ गया हूँ और वीडियो के ऑप्शन में यहाँ पर मैंने काइनमास्टर से किया तो यहाँ पर मैंने इसे कर दिया और अब मैं इस वीडियो को यहाँ पर फटाफट से ले लेता हूँ। तो यहाँ पर से मैं अपनी वीडियो को ये मैंने सेलेक्ट कर ली है, जो मेरी वीडियो थी पिछली वाली उसी को मैं उठाता हूँ और ये वीडियो मैंने यहाँ पर ली और इसे यहाँ पर अपलोड कर देता हूँ। तो ये अपलोडिंग पर आ गई है और यहाँ पर मैं इसे नेक्स्ट कर देता हूँ। और जैसे ही मैंने यहाँ पर नेक्स्ट किया तो यहाँ पर मुझे पूछ रहा है कि yes it is made for kid, तो ये मेड्स की मतलब बच्चों के लिए नहीं है। और वहाँ पर नीचे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा no it's made for kids, तो ये बच्चों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं इस पर टिक करके इसे यहाँ पर नेक्स्ट कर देता हूँ। अब थोड़ी बहुत ये प्रोसेस यहाँ पर दिखाई दे रही है, मैं इसे कर देता हूँ। सारी प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद अपन मिलते हैं।
इतनी सब कुछ प्रोसेस करने के बाद आपके यहाँ पर pending का ऑप्शन हट जाएगा। बिल्कुल आपको यहाँ पर मैं लाइव भी दिखा दूंगा, आपको जैसा स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा pending का ऑप्शन हट जाएगा और आप वीडियो पब्लिक कर पाओगे। तो इस तरीके से आपकी पूरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।